नमस्कार, Clean News UP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं शाम तक की 10 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। CM Yogi प्रबुद्ध सम्मेलन में शामिल होंगे, 950 करोड़ का देंगे गिफ्ट। CM Yogi आदित्यनाथ तीन दिनों के दौरे पर Gorakhpur पहुंचे हैं। इस हफ्ते उनका Gorakhpur का ये तीसरा दौरा है, लेकिन आज का दिन Gorakhpur के लिए बेहद खास होने वाला है, क्योंकि आज यानी रविवार को CM Yogi चार सौ उनतीस दशमलव चार नौ करोड़ रुपए की लागत से टीपी नगर से पैडलेगंज तक बनने वाले फ्लाईओवर का शिलान्यास करेंगे। महंत दिग्विजयनाथ स्मृति पार्क में आयोजित कार्यक्रम के दौरान सीएम सिक्स लेन फ्लाईओवर समेत कुल करीब 950 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली चार प्रमुख विकास परियोजनाओं का शिलान्यास करेंगे। UP में डॉक्टर ने इलाज नहीं किया तो होगी FIR. UP में डॉक्टर साहब गायब हैं, सरकार खोज रही है मगर अभी मिले नहीं हैं। सुपर स्पेशलिटी वाले डॉक्टर हैं, सरकार उनकी सोच विशिष्टता को मेडिकल कॉलेजों में मरीजों के इलाज के लिए प्रयोग करना चाहती है। दो साल का बॉन्ड भी उनसे भरवाया गया है, मगर तैनाती देने के लिए हुई काउंसलिंग में वो गायब रहे। उनको फिर भी तैनाती तो दे दी गई है, मगर एक महीने में नौकरी पर हाजिर नहीं हुए तो FIR कराने की तैयारी है। इससे बचना है तो उन्हें एक करोड़ रुपए देने होंगे। UP के बस अड्डों पर अब Convention centre और अपार्टमेंट भी बनेंगे। UP में राज्य सरकार शहरों में पीपीपी मॉडल पर बनने वाले बस अड्डों के आसपास और अधिक सुविधाएं देने जा रही है। होटल के साथ ही अब convention centre, banquet hall, auditorium, conference एवं मीटिंग हॉल, क्लब के साथ अपार्टमेंट भी बनाए जाएंगे। इसके साथ ही cyber cafe, vending machine, hostel भी बनाए जाएंगे। इसका मकसद बस अड्डों के आसपास छोटा मोटा शहर बसाने की है। आवास विभाग इसके लिए उत्तर प्रदेश नगर नियोजन एवं विकास अधिनियम उन्नीस सौ तिहत्तर में संशोधन का प्रावधान किया गया है। Shivpal से बंगला भी खाली कराएगी योगी सरकार। सुरक्षा में कटौती के बाद किए जाने के बाद क्या Shivpal सिंह यादव से लखनऊ का आलीशान बंगला भी छिन सकता है? मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सरकार इसकी तैयारी कर रही है। इस संबंध में पूछे जाने पर एक निजी चैनल से डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि उन्हें विधायक निवास दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि विधायक को आवंटित आवास में पार्टी का दफ्तर चलाना गलत है। लखनऊ के लाल बहादुर शास्त्री मार्ग पर Shivpal सिंह यादव को आवंटित बंगले में प्रगतिशील समाजवादी पार्टी का दफ्तर चलाए जाने का आरोप है। UP में खुला कुत्तों के लिए रेन बसेरा। कानपुर शहर में पहली बार आवारा कुत्तों को ठंड से बचाने के लिए नगर निगम ने रेन बसेरा और फीडिंग पॉइंट बनाए हैं। एक्सप्रेस रोड पर यह शेल्टर होम वहां बनाया गया है जहां पहले कूड़ा अड्डा हुआ करता था। इसकी साफ सफाई करके रंगोली सजाई गई और कुत्तों के लिए ठहरने का इंतजाम कर दिया गया है।
CBSE दसवीं और बारहवीं की datesheet अब किसी भी दिन हो सकती है जारी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड दसवीं और बारहवीं क्लास की बोर्ड परीक्षाओं की datesheet दिसंबर के सप्ताह में कभी भी datesheet जारी कर सकता है। datesheet CBSE की वेबसाइट cbse.government.in और cbse.nic.in पर ऑनलाइन जारी की जाएगी। आपको बता दें कि इस बार CBSE बोर्ड परीक्षाएं सिंगल टर्म में होगी। CBSE datesheet में 15 फरवरी से शुरू होने वाली CBSE बोर्ड परीक्षाओं की एक एक विषय की तारीख होगी। आपको बता दें कि इससे पहले बोर्ड ने कहा भी है कि बोर्ड परीक्षाएं 15 फरवरी से शुरू हो जाएंगी। Gorakhpur की छात्राओं ने बनाया automatic firing helmet. Gorakhpur ITM GIDA छात्राओं ने एक ऑटोमेटिक फायरिंग हेलमेट बनाया है। यह हेलमेट आर्मी के जवान और देश के अंदर काम कर रही पुलिस के लिए काफी मददगार साबित हो सकता है। यह हेलमेट लोकेशन ट्रैकिंग के जरिए सेना में फंसे जवानों का पता भी लगा सकेगा। जरूरत पड़ने पर यह 360 डिग्री तक घूमकर फायर भी कर सकता है। फायरिंग हेलमेट का डेमो कई कंपनियों और सुरक्षा एजेंसियों को भेजा गया है। इसकी डिमांड आई तो फिर इसे बड़े पैमाने पर तैयार किया जाएगा। Gorakhpur सहित छह रेलवे स्टेशनों को city center बनाने के लिए एजेंसी तय। पूर्वोत्तर रेलवे के Gorakhpur सहित छह स्टेशनों को city center के रूप में विकसित करने की तैयारी तेज हो गई है। इसकी मॉनिटरिंग कर रही गतिशील यूनिट ने Gorakhpur और गोंडा जंक्शन पर तकनीकी एवं वित्तीय उपयोगिता के अध्ययन के लिए Messrs Erinem consultancy services private limited को कंसल्टेंट नियुक्त किया है। फर्म स्टेशन की मास्टर प्लानिंग, आर्किटेक्चरल डिजाइनिंग के साथ विस्तृत परियोजना रिपोर्ट तैयार करेंगी। रेलवे की योजना के मुताबिक पटरियों के ऊपर रूफ प्लाजा बनाया जाना है। रेल की पटरियों पर ट्रेनें दौड़ेंगी और ऊपर लोग बैठकर नाश्ता भोजन करेंगे। यही नहीं, बच्चे खेलेंगे और बड़े खरीदारी भी करते नजर आएंगे। इसका मकसद ये है कि रेलवे स्टेशनों के प्लेटफॉर्म पर भीड़ एकत्र ना हो पाए। रूफ प्लाजा में बड़ी स्क्रीन लगी रहेगी जिस पर ट्रेनों की जानकारी डिस्प्ले होती रहेगी। घर घर जाकर 50 साल से ज्यादा उम्र के लोगों का होगा नेत्र परीक्षण। वाराणसी में घर घर जाकर 50 साल से ज्यादा उम्र के लोगों का नेत्र परीक्षण किया जाएगा। इस काम में स्वास्थ्य कार्यकर्ता, आशा आंगनबाड़ी और सदगुरु विजन स्क्रीनिंग के लोग लगाए जाएंगे। ये काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रेरणा से जिला स्वास्थ्य विभाग और श्री सदगुरु सेवा संघ ट्रस्ट चित्रकूट के सम्मिलित प्रयास से किया जा रहा है। कोहरे में इस बार दूर से नजर आएंगी UP रोडवेज की बसें। कोहरे में सुरक्षित यात्रा के मद्देनजर से UP परिवहन निगम की 10,000 बसों में रेट्रो रिफ्लेक्टिव टेप लगाए जाएंगे। साथ ही शराब पीकर गाड़ी चलाने पर रोक के लिए परिवहन विभाग के 116 प्रवर्तन दलों को ब्रेथ एनालाइजर दिए जाएंगे। सभी 19 आरटीओ को दो दो इंटरसेप्टर, ब्रेथ एनालाइजर और स्पीड लेजर गन भी मिलेंगे। ये तो थी शाम तक की बड़ी खबरें। रोजाना उत्तर प्रदेश की ताजा खबरों के लिए clean news UP को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।